Hello my champions, Vijay Adarsh की पाठशाला में आप सभी का स्वागत है। मज़ा आ रहा है, बच्चे कमेंट करते हैं, बहुत अच्छा लगता है। आप बच्चे बोलते हैं कि सर रियली मज़ा आ रहा है, जब लिखते हैं ना, सच बोलूं दिल गदगद हो जाता है, बहुत अच्छा लगता है जब ये लगता है कि मेरी मेहनत जो है वो सफल हो रही है। बहुत बार मैसेज आता है कि सर मैंने अपने दोस्तों को भी जोड़ा है, उनको बहुत मज़ा आ रहा है आपकी क्लास लेने में। रियली डियर, मुझे बहुत अच्छा लगता है, मैं अपना वादा पूरा कर रहा हूँ। और ये सुन के और भी अच्छा लगता है जब आप अपना वादा पूरा कर रहे हैं कि सर मैं ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को जोड़ूंगा ताकि आपकी क्लास से उनको फ़ायदा हो सके, उनके फ़ायदे के लिए आपके साथ जोड़ूंगा। डियर बहुत अच्छा लगता है, लगे रहो इसी पे। बहुत खुशी होती है जब आप रियली आप भी मेहनत कर रहे हैं। बच्चे मुझे कई बार डालना टेलीग्राम ग्रुप में जरा फोटो क्लिक करके डालना, जो हमने ग्रुप बना रखा है, उसका लिंक शेयर कर दूंगा। वैसे मैं दो है हमारे पास, और जिन बच्चे जो बच्चे टेलीग्राम के चैनल में नहीं आए हैं वो आ जाना, तो शेयर करना जरा, रजिस्टर कैसे बना रखा है, अच्छा लगता है। कई बच्चों ने तो मुझे व्हाट्सएप पे शेयर किया, अच्छा लगता है यार, इतनी सुंदर सुंदर तरीके से आप नोट्स बनाते हो, पढ़ते हो। मैं वादा करता हूँ आपका विश्वास नहीं तोड़ूंगा। पूरे साल मैंने वादा किया आपसे, तो पूरे साल सच में ऐसे ही पढ़ाऊंगा आपको, मज़ा आएगा आपको रियली। एक बच्चे ने सवाल पूछा है, यूँ तो ट्वेल्थ क्लास का बच्चा है, तो इन्होंने बोला कि सर वो आपकी जो बुक है वो कैसे मिलेगी, हमें आपकी बुक चाहिए अकाउंट्स की, इकोनॉमिक्स की। तो मुझे लगा क्यों ना थोड़ा सा इसके ऊपर बात की जाए। ये यूँ तो ये ट्वेल्थ क्लास की बुक है, दिखाता हूँ, ऐसे ही हमारी इलेवेंथ की भी बुक है, ये ट्वेल्थ क्लास की बुक है, बुक बाय Vijay Adarsh. और जो इलेवेंथ क्लास की बुक है ऐसी ही हमारी बुक है, बट वो दूसरे ऑफिस पे है तो इसमें दिखाने के लिए नहीं था, तो मुझे लगा क्यों ना मैं ट्वेल्थ वाली ही दिखाऊँ आपको। ये देखो, ये इकोनॉमिक्स बाय Vijay Adarsh, यहाँ नीचे क्वालिफिकेशन लिखी हुई है। सबसे मज़ेदार बात बताऊँ, देख के अच्छा लगता है यार कि इतनी सारी चीज़ें की है। देखो यहाँ पे देख सकते हो, ये फर्स्ट एडिशन, सेकंड एडिशन। तो ये जो किताब है 2009 में फर्स्ट टाइम हमने इसको बनाया। सबसे पहले अकाउंट्स पे हम काम कर रहे थे। ये अकाउंट्स की बुक देखो ना, ये अकाउंट्स की बुक पे हमने सबसे पहले काम किया। फिर हमने काम किया मैथ्स की बुक पे और इको की बुक पे। This is accountancy book for, और इसका भी एडिशन दिखाता हूँ, 2007 का एडिशन है इसका, 2007 का एडिशन है। तो ऐसे ही मैथ्स का भी बुक है, मैथ्स के भी बुक पे हमें हमने काफ़ी काम किया है। ये इसका भी 2007 का एडिशन है, 2007 में बनाया था ये, नहीं एक एक साल लिया, 2007, 8, 9 लगातार आ, तीन बार ये देख सकते हो, ये एडिशन है इसका। इस बुक की खासियत बताऊं, बच्चों को बहुत मज़ा आता था इस बुक में। ये जो बुक है ना, मतलब जो हमारी ये वाली बुक है, इस बुक की खासियत क्या है कि क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में है, तो आपको बोर नहीं करती। जो आपके एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन हैं वो इसके अंदर हमने इंक्लूड कर रखे हैं। ये वैसे यूं हमारे ऐप पे हमने इसको चैप्टर वाइज ब्रेक कर दिया। पहले तो हम लोग पूरा ये बुक जो है वो वैसे देते थे, तो चैप्टर वाइज ब्रेक कर दिया।
और इस बुक में चैप्टर वाइज क्वेश्चन हमने डाले थे, लास्ट में वन मार्क के क्वेश्चन डाले थे। अब तो देखो कंपलसरी हो गया, अब किसको क्या पता था उस समय वन मार्क के क्वेश्चन जो है बाद में कंपलसरी कर दिए जाएंगे और 20 नंबर के वन मार्क वाले क्वेश्चन आएंगे, तो अब तो कंपलसरी हो गए। तो ये जो बुक है उसमें हमने, अच्छा सबसे अच्छी खास बताऊँ, देखो इस वाली बुक की खासियत क्या है कि हर पेज पे ना जब चैप्टर ख़त्म होता था तो हम कुछ मोटिवेशनल जो है वो लाइनें लिखते थे, तो हार नहीं होती ये लिखा हुआ है। इसका जो पहला चैप्टर है, ये चैप्टर जो है Micro Eco का ही चैप्टर है। आज तो Demand पढ़ेंगे, दिखाता हूँ Demand का चैप्टर पढ़ाता हूँ। उस समय तो Demand वाला जो चैप्टर था वो ट्वेल्थ क्लास में था, तो दिखाता हूँ, बड़ा मज़ा आएगा यार, रियली इंटरेस्टिंग। ये तो दिल वाली बात बच्चे ने <laughs> कर दी, तो मुझे लगा क्यों ना मैं डिस्कस करूँ आपसे। तो Demand का चैप्टर दिखाता हूँ, और वो भी बहुत इंटरेस्टिंग सा चैप्टर है Demand वाला। ये देखो जी, थर्ड चैप्टर जो हम पढ़ने वाले हैं, demand and law of demand, देख रहे हो ये। तो उस समय थर्ड चैप्टर था, और ये जब चैप्टर आगे बढ़ता है तो जहाँ पे भी जगह हमें मिलती थी ना कि यहाँ पे थोड़ी सी जगह है, तो मैं अपने स्टाफ को बोलता था एक काम करो यहाँ पे कोटेशन डालो ना, मज़ा आता है। और पता है कोटेशन का मुझे नहीं पता था कि सच में इतना फ़ायदा होता है। मतलब मैं तो सही बोलूँ तो आ, मुझे आज भी याद है जब मैं नाइन्थ क्लास में पढ़ नहीं एट्थ क्लास में पढ़ता था, तो एक किताब आ, किसी ने दिखाई, तो किताब देख के ना मतलब पता नहीं अंदर ही अंदर कुछ होने लगा। अरे यार मैं वैसी किताबों की बात नहीं कर रहा, तुम कहीं कुछ और कहीं जा रहे हो। वो किताब थी मोटिवेशनल बुक, और शिव खेड़ा की एक बहुत ही आ, सुंदर किताब है जीत आपकी। तो जब वो सेवन एट्थ में पढ़ा मैंने, तो उस समय ना इतने पैसे नहीं होते थे कि उस किताब को मैं खरीद सकूं। तो मैंने दोस्त को बोला यार कि तू ना ये किताब मुझे उधार दे दे और आ, मतलब कुछ दिन के लिए पढ़ने के लिए दे दे। तो उसने मुझे दिया, उस समय पढ़ा। फिर मैंने जब ट्वेल्थ पास आउट कर लिया तो मैंने लाइब्रेरी ज्वाइन कर ली, और आज मेरे पास खुद की लाइब्रेरी है। मेरे पास कम से कम मोर देन 2000 मोटिवेशनल्स बुक हैं। फ्री टाइम में मैं उनको पढ़ता हूँ, मज़ा आता है। बहुत सारी किताबें मैंने पढ़ी, बहुत सारी किताबें। और आज जो मेरा वे ऑफ टॉकिंग देख रहे हो ना, ये पहले ऐसा नहीं था। बहुत अच्छा लगता है जब बहुत सारे लोग बोलते हैं, मतलब अभी तो पढ़ा रहा हूँ तो इसलिए आवाज़ जो है बहुत फास्ट होती है, लेकिन जब मैं नॉर्मली फ़ोन पे बात करता हूँ तो लोग पता है कैसे बोलते हैं, सर आपकी जो वॉइस है ना रियली बहुत अच्छी है, बहुत मज़ेदार है, बहुत अच्छा लगता है आपसे बात करके। डियर ये पहले ऐसी नहीं थी, बाद में मैंने ची, बहुत सारी चीज़ों के ऊपर काम किया, मेहनत की और आज इस तरीके से अपने आप को उभारा है। तो उससे मैं मोटिवेशनल किताब पढ़ता था ना, तो मुझे मोटिवेशन का बहुत ज़्यादा ऐसा रहता था कि नहीं यार, और टीचिंग फील्ड में मोटिवेट करना अपने आप में ही बहुत बड़ी बात होती है, और बच्चों को मोटिवेट रखना ये भी ज़रूरी है। तो स्टार्टिंग से ना जब भी चैप्टर स्टार्ट होता था, अभी तो टाइम की लिमिटेशन है तो मैं हर चैप्टर से के स्टार्टिंग में जो है कोई कोटेशन की बात नहीं करता, क्योंकि उसमें भी एक डेढ़ मिनट दो मिनट चला जाता है। बट कोशिश करूंगा चलो कि आने वाले वीडियोस में एक छोटी सी कोटेशन के ऊपर बात किया जाए, अच्छी सी कोटेशन पे। तो इस बुक की बात बता रहा था मैं कि हर बुक में कहीं ना कहीं हम लोग दिखाता हूँ, एक दो और दिखाता हूँ जहाँ पे जगह है। फिर उसकी कहानी भी बताता हूँ कि आ, मुझे कैसे पता चला कि सच में यार इससे आ, क्या फ़ायदा होगा। तो देखो इस पेज पे एक कोटेशन है, कोटेशन पहले पढ़ता हूं फिर मैं बताता हूं। इस पे लिखा हुआ है कि महान वायलिन वादक आ, वादक फ्रीजर क्रिस्टल से पूछा गया कि आप इतना सुंदर वायलिन कैसे बजा लेते हैं, आप बहुत लकी हैं। तो उन्होंने जवाब दिया, यह प्रैक्टिस की वजह से है, मैं ज्यादा प्रैक्टिस करता हूं। अगर मैं एक महीने तक प्रैक्टिस ना करूं तो जो मेरे लिसनर हैं वो बता देते हैं, अगर मैं एक सप्ताह प्रैक्टिस ना करूं तो मेरी वाइफ फर्क बता देती है, और अगर मैं एक दिन भी प्रैक्टिस ना करूं तो मैं खुद फर्क बता देता हूं। तो इस तरीके की जो कोटेशन है, और भी बहुत सुंदर सुंदर कोटेशन है। तो जब बच्चे को बुक हम देते हैं, हमारे यहाँ जो बच्चे पढ़ने रहे हैं, मतलब पढ़ने आते थे, अभी भी पढ़ने आते हैं, ऐसा नहीं है, हमारे स्टूडियोज में आते हैं। तो जो हमारा ऑफलाइन नाम है वो आस्क के नाम से है, StayLearning जो है वो ऑनलाइन नाम है, और Vijay Adarsh जो है ऑनलाइन नाम में सभी जानते हैं ऑलमोस्ट। तो जैसे छोटे भाई बहन हैं, पापा मम्मी हो, बुक उठा लेते थे ना कि ये बुक क्या है, और वो कोटेशन पढ़ने में बड़ा मजा आता था। तो बच्चे बताते थे कि सर हमारे भाई बहन को भी किताबें आपकी अच्छी लगती है, और वो कहते हैं कि सर पढ़ना है ना आगे चल के तो Vijay Adarsh सर से पढ़ना है, क्योंकि पढ़ाते तो वो अच्छा है ही है, मतलब मज़ेदार तरीके से पढ़ाते हैं। और साथ में सबसे अच्छी बात क्या है उनकी पता है कि आ, उनकी किताबों में ना कोटेशन होता है, तो बहुत मज़ा आता है पढ़ने में। तो thanks dear, आप सभी ये मतलब बताते हैं कि यार इतना मज़ा आता है आपको आ, मेरी बनाई हुई चीज़। ये तो इस बच्चे ने पूछ लिया, नहीं तो मैं सच में बोलूँ तो इसके ऊपर चर्चा नहीं कर, आ, करता, क्योंकि मुझे बिल्कुल सही बोलूँ तो अपने बारे में बहुत ज़्यादा मतलब अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनना मुझे बहुत ज़्यादा पसंद नहीं है। वो तो बच्चे ने पूछा तो मुझे लगा चलो यार क्यों ना एक पब्लिकली ही डिस्कशन कर लें कि इस तरीके की चीज़ें भी हैं। खैर इस बुक को हमने चैप्टर वाइज स्लाइस कर दिया है, और ये हमारा जो ऐप है, हमारी जो ऐप है StayLearning का ऐप है जो प्ले स्टोर पे है, तो वहाँ पे हमने चैप्टर वाइज डाला है, चैप्टर वाइज हमने पुटअप कर दिया। तो एक एक चैप्टर, अब उस समय तो प्रिंटिंग कॉस्ट लगा के शायद साढ़े तीन सौ चार सौ रुपये की थी। आज आप मार्केट में बुक खरीदते हो तो सात सौ आठ सौ रुपये की बैठती है आपको किताब। इसलिए हमें लगा कि क्यों ना यार एजुकेशन सबसे कम प्राइस पे कर दिया जाए। बुरा लगता है जब बच्चे स्टार्टिंग में भी, जैसे ये पंकज बच्चा है, स्टार्टिंग में इसने फ़ोन किया, पूछा सर फीस कितनी है, तो जनरली बताऊं ट्वेल्थ क्लास की हमारे यहाँ की फ़ीस जो है वो दस हज़ार आठ सौ रुपये हम चार्ज करते हैं। बच्चे ने बोला सर इतनी फ़ीस तो नहीं दे सकते। उसी दिन ना मेरा दिमाग ख़राब हुआ, मैंने कहा यार सच में पैंडेमिक की सिचुएशन में ऐसी सिचुएशन है, किसी के घर की स्थिति कैसे हो सकती है, मुझे बताना कमेंट में कि क्या सच में इस तरीके की सिचुएशन है। मैं जानता हूँ होगा, तभी बच्चे ने बोला। तो मुझे लगा नहीं यार मैं अपनी तरफ से क्या हेल्प कर सकता हूँ। पहले भी वैसे हेल्प करता रहा हूँ, हमारे यहाँ पे बहुत सारे बच्चे जिनकी कैपेसिटी नहीं होती थी, हम उनको कम फीस में या जितना जो हमारी तरफ से हेल्प हो सकता था या नहीं ले सकते, मतलब नहीं ली फीस, वैसे करके हम जो है वो पढ़ा देते रहे। बट मुझे लगा क्यों ना यार ऑनलाइन बच्चों को पढ़ाऊँ। तो मैंने अपना वादा पूरा कर रहा हूँ, मैं मैं पूरे साल भर आपसे वादा कर रहा हूँ कि पढ़ाऊँगा, मैं ऐसे ही पढ़ाता रहूँगा, बट आपको भी वादा करना पड़ेगा कि अच्छे से पढ़ना है। याद रखना, अपने वादे को कभी मत भूलना, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। कहते हैं ना वादा तोड़ते हैं ना तो बहुत दुख होता है, तो इसलिए मत करना कभी ऐसा, वादा मत तोड़ना।
तो मैंने सोचा कि क्यों ना यार, मतलब जो बच्चे सच में नीडी हैं मैं उनको पढ़ाऊं इस तरीके से। देखो जो कोर्सेज हैं वो तो जिनकी कैपेसिटी है वो हमारी वेबसाइट से जाके बाई करते ही हैं, उनको फ़ायदा ये हो जाता है कि सारा का सारा कोर्स जो है एक ही साथ मिल जाता है प्री रिकॉर्डेड पे, वो जाके पढ़ लेते हैं, है ना। और फिर मुझे लगा कि यार वेबसाइट से तो चलो लेते हैं क्योंकि उसकी कॉस्टिंग हमारी बहुत ज़्यादा बैठती है, तो मोबाइल ऐप का जो सिस्टम था वो इसलिए लेके आए कि कम फीस में, कम फीस में बेस्ट एजुकेशन प्रोवाइड करें। तो सही बोलूं, कॉस्ट से भी कम में हम ये जो कोर्सेज अपने मोबाइल एप्लीकेशन पे प्रोवाइड कर रहे हैं वो सिचुएशन है। मतलब इससे ऐसा नहीं कि हमारी कोई कॉस्ट निकल रही है, लेकिन हमारी मेरी मतलब मैंने अपने आप से वादा किया, जब पंकज की बात सुनी और तीन चार बच्चों से बात हुई तो मुझे लगा नहीं यार कुछ ना कुछ तो करना है, और that's why मैंने प्लान किया कि भाई मुझे कुछ इस तरीके से करना है ताकि बच्चे को कम से कम फीस में पढ़ाई जा सके। खैर चलिए, टेलीग्राम ग्रुप से अगर नहीं जुड़े तो जुड़ जाना, नीचे कमेंट में बताओ कैसा लगा इन सभी चीज़ों को सुन के। आज जो चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं भाई Demand का चैप्टर है, बहुत मज़ेदार, बहुत इंटरेस्टिंग है। आ, इस चैप्टर में और मज़ा कैसे आएगा मुझे आज भी याद है, जब स्टार्टिंग में हमने वीडियोस डाली थी तो बहुत सारे टीचरों ने, टीचरों को भी हम हेल्प करते हैं, टीचर ने कहा कि सर वो लेक्चर देख के बहुत मज़ा आया तो आपके लेक्चर चाहिए, तो उन लोगों को भी हमने सपोर्ट किया काफ़ी ज़्यादा। इंडिया के बहुत सारे टीचरों को हमने सपोर्ट किया इस तरीके से। खैर तो Demand का जो चैप्टर है भाई ये बहुत इंटरेस्टिंग है। अच्छा एक बात मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि लेक्चर्स पढ़ के कैसा लग रहा है आपको, मतलब जब मैं बात करता हूँ, जब चीज़ें बताता हूँ तो सच में लगता है कि यार कुछ मज़ा आ रहा है, या ऐसे ही बोल देते हो मेरे कहने से, बताना मुझे। ये जो Demand का चैप्टर है इसमें टोटल बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स हैं, लेकिन यहाँ पे हम चार कॉन्सेप्ट्स के ऊपर बात करेंगे अभी। जैसे सबसे पहले बात करेंगे प्राइस Demand के ऊपर कि प्राइस Demand क्या होता है। थोड़ी भावुक भावुक बातें हो गई, आ जाओ जल्दी वापस आ जाओ इधर। तो प्राइस Demand की बात करूं मैं तो प्राइस Demand क्या होता है? प्राइस Demand मींस जब किसी भी वस्तु की, हेलो आपसे ही बात कर रहा हूं, इधर आ जाओ, वो ख्यालों में घूम जाते हो यार, मैं भी थोड़ा मतलब पुरानी बातें याद करके होता है ना, सपनों की दुनिया में चले जाना, तो मैं भी चला गया था, वापस आ गया हूं, आप भी आ जाओ। आ, कहते हैं कि जब प्राइस किसी भी चीज का महंगा होगा तो क्वांटिटी कम बिकेगी, जब प्राइस सस्ता होगा तो ज्यादा बिकेगा। याद करो वो दिन जब प्याज टमाटर के भाव तेज हो जाते हैं, महंगा हो जाता है, तो जब प्याज टमाटर महंगा हो जाता है तो ज्यादा बिकता है, नहीं ना, कम बिकता है। इसी तरीके से जब प्याज टमाटर सस्ता हो जाता है तो ज्यादा बिकता है। तो प्राइस Demand क्या कहता है कि किसी भी कमोडिटी का प्राइस ज्यादा हो जाए तो क्वांटिटी कम हो जाएगी, और प्राइस अगर कम हो जाए तो क्वांटिटी बढ़ जाएगी। पिछली क्लास में मैंने बताया था, और आ, मतलब पीछे भी हमने चर्चा किया था कि भाई इस तरीके की सिचुएशन होती है, और जनरली इसके फंक्शन होते हैं, अभी फंक्शन के बारे में बात नहीं करूंगा, जनरली Demand फंक्शन होता है, अभी आगे चल के डिटेल में चर्चा करूंगा। Demand फंक्शन को d x equals to F P x से दिखाते हैं, मतलब demand of X commodity is equal to F of P X, मतलब प्राइस से रिलेटेड है ये, है ना। इसके अलावा और भी हो सकता है, यहां से प्राइस की बात हो रही है क्योंकि प्राइस Demand की बात हो रही है। और यहां बताया था, मतलब जब पीछे क्लास में हमने बात की थी, तो किसी भी कमोडिटी का प्राइस बढ़ेगा क्वांटिटी घटेगी, प्राइस घटेगा क्वांटिटी बढ़ेगी। That means negative relationship होता है किसी भी कमोडिटी के प्राइस और क्वांटिटी के बीच में। तो dx equals to f of px, जहां पे dx जो है वो Demand ऑफ गुड x है, px जो है प्राइस ऑफ गुड x है और f जो है वो फंक्शन है। नाउ इसके बाद अगर बात करें हम लोग तो इनकम Demand की अगर बात करें तो जनरली क्या होता है कि लोगों की जब इनकम बढ़ती है तो Demand भी बढ़ेगी। भाई ज्यादा पैसा कमा रहा है तो ज्यादा Demand होगी, कम पैसा कमा रहा है तो कम Demand होगी, है ना। तो इनकम ज्यादा Demand ज्यादा, इनकम कम तो Demand भी कम। तो इसका जो फंक्शन होता है वो dx equals to f of y होता है, मतलब Demand जो होता है वो डायरेक्टली रिलेटेड टू इनकम होता है। किससे होता है जी? इनकम से। तो प्राइस Demand में dx जो होता है वो f of px होता है, जबकि इनकम में क्या होता है dx equals to f y। यहां पे y जो होता है वो I, I income. Economics में इनकम को I से नहीं Y से डिनोट करते हैं, याद रखना। तो इनकम ऑफ द कंज्यूमर है। यहां पे इनकम और क्वांटिटी के बीच में पॉजिटिव रिलेशनशिप होता है। कौन से रिलेशनशिप होता है? पॉजिटिव। जबकि यहां पे बात करूं तो प्राइस और क्वांटिटी, प्राइस में प्राइस और क्वांटिटी के बीच में नेगेटिव, इनकम वाले में पॉजिटिव, प्राइस Demand में नेगेटिव रिलेशनशिप होता है। आओ जरा पिछली क्लास में बताया था, आज वाली क्लास में दोबारा बात करते हैं। एक होता है क्रॉस Demand. ये कौन सा होता है जी? जब एक कमोडिटी का प्राइस और एक कमोडिटी की क्वांटिटी को लेते हैं, एक का प्राइस एक की क्वांटिटी, और ये जो होता है वो कॉम्प्लीमेंट्री या substitute goods में होता है। हिंदी में बोलते हैं आड़ी या तिरछी मांग। ये क्या होता है जी? substitute goods के केस में क्या होता है, एक का प्राइस बढ़ेगा तो दूसरे की क्वांटिटी बढ़ेगी और एक का प्राइस घटेगा तो दूसरे की क्वांटिटी घटेगी। मतलब चाय कॉफी का एग्जांपल ले लो, पिछली क्लास में बताया था मैंने। ऐसे complementary goods जो होते हैं, प्राइस बढ़ेगा क्वांटिटी घटेगी, प्राइस घटेगा क्वांटिटी बढ़ेगी। एक का प्राइस, जैसे पेट्रोल महंगा हो गया कार कम चलाएंगे लोग, पेट्रोल सस्ता हो गया कार ज्यादा चलाएंगे, तो पेट्रोल और कार का अच्छा एग्जांपल है। तो substitute goods के केस में पॉजिटिव रिलेशनशिप होता है, जबकि complementary goods के केस में नेगेटिव रिलेशनशिप होता है। तो पहला हमने इसके अंदर बताया भाई प्राइस Demand, जब प्राइस और क्वांटिटी के बीच में बात करते हैं, इनकम Demand जब इनकम और क्वांटिटी के बीच में बात होती है, क्रॉस Demand मतलब आड़ी या तिरछी मांग, एक का प्राइस, एक कमोडिटी का प्राइस और दूसरी कमोडिटी की क्वांटिटी की बात करते हैं, तो इसको बोलते हैं क्रॉस Demand. आज थोड़ी भावुक भावुक बातें ज्यादा हो गई, तो मुझे लगा कि चलो एक छोटा सा टॉपिक तो डिस्कस कर ही सकते हैं एटलीस्ट, बट अगली क्लास में इसको कंटिन्यू करेंगे। एक्चुअली ज़्यादा देर तक क्लास लेंगे तो भी, क्योंकि आज वाली क्लास जो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्लास है और आज वाली क्लास के ऊपर ही बेस्ड है आगे के पूरे कॉन्सेप्ट, तो अगली क्लास में चर्चा करेंगे ना। मुझे नीचे कमेंट में बताओ आज कैसा लगा, कुछ इस तरीके की चीज़ें, कुछ और जानना चाहते हो तो नीचे कमेंट में जरूर बताओ। लेक्चर लेके कैसा लग रहा है, पढ़ने में किस लेवल का पढ़ना आपको समझ में आ रहा है, कोई कमी है तो वो मुझे बताओ ताकि मैं अपने आप को करेक्ट कर सकूं। कोई और चीज जानना चाहते हो तो नीचे कमेंट करो, अच्छा लगता है। ठीक है, मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए all the best, take care, जय हिंद, जय भारत।